हेलो फ्रेंड्स एक्सल की स्कलाश में हुम टेप के बारे में हुम टेप के अंदर ब्लोग नमबर डी फट्टेंगे इसी कलाश में blog नमबर डी, number blog number block सबसे अच्छा blog है सबसे अच्छी जगों पर कामे आता है एक्सल में basic to advanced ये blog हमको कामे आएगा तो आप इस चैनल पर बने रहे हैं वीडियो आप पूरा जरूर देखें ब्लोग, नमबर ब्लोग में देखते हैं इसमें निमन ओप्सन लिखेंगे जैसे नमबर यहाँ पर जब हम सेल में काम करेंगे हम कोई टैक्स टाइप कर रहे हैं हम कोई नमबर टाइप कर रहे हैं कोई भी हम सेल के अंदर नमबर टाइप करेंगे कोई भी डिजिट हम टाइप करेंगे वहाँ पर नॉर्मल आपको जनरल ब्लोग यह होता है यह जनरल ओप्सन जो होता है वो एक्टिव दिखेगा जब हम संख्याएं उसमें टाइप कर रहे है दस हम संख्याएं उसमें टाइप कर रहे है तो जनरल ब्लोग दिखेगा हम संख्याएं ग्यारा टाइप कर रहे हैं सेल के अंदर तो उसमें नमबर ब्लोग दिखेगा लेकिन यदि हमने 10-11 संक्या से अधिक संक्या या अधिक डिजिट हमने सेल के अंदर टाइप करते हैं तो वह वहाँ पर number block काम याएगा इसके बाद में currency देखते हैं हमें किसी भी data को या हम किसी भी संक्या को यदि हमको उसको currency में दिखाना है उसको एक dollar में दिखाना है या रुपे में दिखाना है तो हमको वहाँ पर उस सेल को currency format के अंदर change करना पड़ेगा और इसमें देखते हैं करंची में हम दिखा सकते हैं उसको हम account team में दिखाना चाहते हैं जैसे हम कोई bill तयार कर रहे हैं बिल में हम value डाल रहे हैं या हम वहाँ पर रुपे सो करना चाहा है हम type कर रहे हैं 10.00 या फिर point के बाद में हम value दिखाना चाहा है तो वहाँ पर उस data को उस सेल को हमको accounting accounting के अंदर change करना पड़ेगा हम date सेल के अंदर हम date दिखाना चाहा है तो वहाँ पे हम date को का में लेंगे उस sale में यदि हमको short date दिखाना है तो short date को पहले का में लेंगे उस date को हमको long date पूरी date में दिखाना है जैसे आज 10 March 2021 इस प्रकार full sale के अंदर full date को दिखाना है तो उस sale को पहले हमको long date के अंदर change करना पड़ेगा हमको time दिखाना हूँ उस sale के अंदर time तभी दिखा पाओगे जब sale को हम time format के अंदर change करेंगे time option में change करेंगे हमें किसी भी संख्या को percentage में दिखाना हूँ जैसे हम कोई भी त्यार कर रहे हैं कि 10% 12% तो वहाँ पर percentage के अंदर आप data को दिखाना चाहरे हैं तो वहाँ पे उस sale को पहले percentage के अंदर convert करेंगा यह number blog में option होता है किसी भी संख्या को आप fraction में दिखाना चाहते हो तो वहाँ पे आपको fraction में काम में लेना पड़ेगा या fraction के दुआरा उस sale को पहले fraction में change करना पड़ेगा आप किसी भी data को sale के अंदर आप scientific रूप में भी यहाँ पे दे सकते हो सबसे important की बात करूँ में text format यदि आप एक्सल के अंदर काम कर रहे है एक्सल में किसी sale में आप काम कर रहे है sale के अंदर जब आप 15 digits से अधिक संख्या टाइप करोगे तो वो show नहीं हो ली 15 digits से जादा आप संख्या sale में डाल रहे हो तो 15 से जादा वाली जो संख्या है वहाँ पे 00 show करेगा तो उस से बचने के लिए जैसे account number हम टाइप कर रहे है sale के अंदर तो यदि 15 digits से जादा संख्या है टाइप कर रहे है तो वहाँ पे 15 16 नंबर की जो संख्या है 17 नंबर की संख्या उसको 00 के अंदर दिखाएगा तो उसके लिए वहाँ पे हमको text format को में उस sale को change करना पड़ेगा तो यह छोटा सा ब्लोग था number blog लेकिन काम बहुत अच्छा करेगा यह बहुत अच्छा आप सीख सकते हो excel को तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखें इसका practical देखते हैं लाइप तो आप बने रहें इस YouTube चैनल पर number blog का practical देखते हैं सबसे पहले number blog में general जो दिकरा है option यहाँ पे यह आप normal जो संख्या टाइप करोगे वो इस दस डिजिट शो की यहाँ पर मैंने दस डिजिट यहाँ पर डाला यह general blog के द्वारा डल रही है फिलाल इसको मैं पता करूंगा एक छोटे से formula की द्वारा equal to equal to equal to इसलिए लगाया क्योंकि excel के अंदर जो सभी formula होते हैं वो बराबर के जिन से चालो होते हैं equal to sign से start होते जो equal to land formula है यह text में कितने आपने सब्दिर है वोन सब्दों की counting करता है तो यहाँ पर हम text को select करेंगे यहाँ पर cost बंद एंटर इसके अंदर 10 संख्या है है total यहाँ पर हमने 10 संख्या डाली यहाँ पर general blog काम कर रहा है यह नंबर blog है यह इसमें यह option है इन option को हम देख रहे ह यह option तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें जैसे ही मैं इसमें digit तोड़ी और बड़ आता हूं यहाँ पर जैसे 1234567891011 मैंने 11 संख्या टाइप की यहाँ यहाँ पर मैं इसको drag कर सकता हूं यहाँ इस cell के अंदर मैंने 11 संख्या तक काम किया मैं 11 संख्या टाइप क लेकिन फिर भी जनरल ब्लोग काम यह आ रहा है अब जैसे मैं 11 संख्या से अधिक संख्या टाइप करने की कोशिश करूंगा तो इसमें देखना किस प्रकार से यहाँ पर वेल्यू आप शो नहीं होगी जैसे मैंने आप टोटल डिजिट जैसे मैंने संख्या डाली यहाँ इसके मैंने संख्या डाली है 12 इसी से अले के अंदर लेकिन यह इस फॉर्मेट में आपको दिख रही है इसके लिए आपको अब यहाँ पर इसको नंबर के अंदर चेंज करना पड़ेगा नंबर ओप्शन में इसको convert करना पड़ेगा यहाँ पर नंबर में चेंज करेंगे जो यह point zero डाल सकते हैं नहीं देना है तो यहाँ पर हम इसको increase और decrease के माद्य हम से कम कर सकते हैं तो यदि हमने 11 संख्य से जादा सेल के अंदर संख्या डालते हैं तो वहाँ पर हमको number block को कामे लेना पड़ेगा number block के द्वारा उन संख्याओं को आप दिखा सकते हो pixel के अंदर, sales के इंदर इसके बाद मैं crunchy है जैसे मैं यहां पर यह कुछ संख्या डाल रहा हूं यहां पर मैंने डाला विस तो मैं इसको crunchy के रूप में दिखाना चाहूं जैसे डोलर, जैसे रूपे और accounting के रूपे में इसको हम डाल सकते हैं यहाँ पे इस value को और इसमें बात करें जैसे मैं यहाँ पे कुछ value अपने हिसाब से डाल रहा हूँ 10.00 तो जैसे ही मैं next cell में जाऊंगा तो यह वापस point के बाद हटा देगा चीजों को या data को point को इसके लिए फिर मेरे को यहाँ पे या तो मैं increase और decrease decimal को कामिल हूँगा या फिर यहां से हम इसको accounting के रूप में डाल सकते हैं currency के रूप में इसको दिखा सकते हैं यदि हमको रूपे चिन नहीं दिखाना हो तो वहाँ पे हम normal यहाँ पे decrease और increase के द्वारा यहाँ पे point दिखा सकत हैं जैसे मैं इसको पहले active करूं इस command को तो यहाँ पे accounting डालके हम normal कर सकते हैं accounting अब इसमें जैसे 10.00 अब यह automatic हो गया आपर यह अलग अलग इस number block के option है और इसमें देखते हैं जैसे short date हम date यहाँ पे डालना चाहें तो date हम short date के मात्यम से डाल सकते हैं यह short date का option है यह long date प 10 March 2021 जैसे यह date है यह long date के अंदर है यह short date इसे कह सकते हैं इसको मैं long date के अंदर change करना चाहता हूं तो यहाँ पे long date का option है यहाँ पे 10 March आपको full date दिखाएगा यह number block का option है long date यहाँ हम time दिखा सकते हैं time वाले जब हम time दिखाना हो sale के अंदर तो time का हमको उसमें format change करना पड percentage option को यहाँ पर active करेंगे यहाँ पर percentage दिखाना हो जिससे 10 percent हम दिखा रहे हैं और यहां से point को हम कम कर सकते हैं तो यहाँ पर percentage value हम sale के अंदर यहाँ पर production में किसी data को दिखाना तो transaction लेंगे यहाँ पर scientific हमको दिखाना हो स्क्वायर में दिखाना हूँ डेटा को तो यहां पर साइन्टिफिक ओप्शन को कहा में लेंगे लेकिन सबसे इंपोटेंट की अब बात करूँ मैं यदि शेल के अंदर यदि शेल में 15 डिजिट से ज्यादा संक्या हम टाइप कर रहा हूं तो वहां पर संक्या 15 से ज्यादा हम टाइप करेंगे तो 15 ज्यादे वाली संक्या 00 यहां पर शो करेगा इसका देखते हैं प्रेक्टिकल जैसे यहां पर टाइप कर रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 9 वापस से 1 2 3 4 यहां पर संक्या देखते हैं कितनी है इसके लिए मैं फोर्मुला लगा हूंगा सबसे पहले इसको मैं यहां से मैं पॉइंट अठा दूँगा यहां पर मैं इसको पता करना चाहा रहा हूं कि यह कितनी संक्या है इक्वल टू इसके लिए मैं लैन फोर्मुला लगाऊंगा इक्वल टू लैन को स्टैक डेटा सेलेक्ट एंड एंडर यह तेरा डिजिट है मैं कुछ डिजिट ब रखती जैसे मैं यहां पर 567 मैंने यहां पर 16 डिजिट डाल दिया 15 तक मैंने 15 डिजिट टक डाला तो मेरे को संक्या शो और यह यहां यहां पर 7 डालों जैसे मैं 7 डालोंगा तो 7 Canon 70 हो जाएँगा хотя 11 के आगे 7066 के आगे मैं 7 यहां पर And also some last डिजिट से आप ज्यादा डाल रहे हो वेल्यू वहाँ पे 15 से आगे वाली संख्य जीरो जीरो हो जाएंगे इसके लिए सबसे अच्छा उप्शन है इस सेल को आप या इस डेटा को आप क्या करेंगे यहाँ पे जाएंगे नंबर्स ब्लोग में इसको टेक्स्ट के अंदर आ और यहाँ पे आप आ जाएंगे टेक्स में इसको चैंज कर दिया आप 15 डिजिट से हम ज्यादा डिजिट डालेंगे तो वह शो हो जाएंगे आप जैसे 6 के बाद में 7 हम डाल रहे हैं और 8 हम डाल रहे हैं तो यहाँ पे 7-8 शो होने लग जाएगा यानि कि 15 सिंख्या से ज बाद में भी जैसे काम पेले कर लिया तो बाद में इसको कनवर्ट कर सकते हो जैसे अकाउंट नंबर आप कहीं काम करोगे सेल के अंदर अकाउंट नंबर आप डाल रहे हो 15 डिजिट ज्यादा तो लाश्ट की सेंख्या पूश जीरो वहाँ पे शो करेगी तो इसके लिए आप उसको text format में या text option में convert करोगे उससे cell को, तो ये चोटा चाब लोग था, इसके अंदर चोटी-चोटी option है, इस प्रकार की समयचिया, चोटी-चोटी समयचिया Excel में आती रहती हैं, तो आप नंबर गलोग के अंदर इस प्रकार से काम कर सकते हैं, इसी प्रकार के आपक का info टेक, तब ते के लिए धन्यवाद, थैंक यू.